हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Samsung Galaxy J6 और J6 Plus की Android 10 Update के बारे में। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि दोनों ही डिवाइसेस को डेफिनेटली Android 10 की जो अपडेट्स वो मिलने वाली हैं, क्योंकि Samsung अपने डिवाइसेस को दो मेजर Update जरूर प्रोवाइड करता है और इन दोनों ही डिवाइसेस को अभी तक एक ही Update मिली है। इसके अलावा इन दोनों ही डिवाइसेस को Samsung ने अपना जो Android 10 Update वाला रोड मैप है उसमें भी इंक्लूड करके रखा है, तो Update इन दोनों ही डिवाइसेस को डेफिनेटली मिलेगी। अब अगर बात करें Update की डेट की, तो Samsung का जो रोड मैप है उसके अकॉर्डिंग गैलेक्सी J6 को जून में Update मिल सकती है और J6 Plus को जुलाई में जो अपडेट्स हैं वो मिल सकती हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए यहाँ पे गैलेक्सी J6 के Update के बारे में, तो गाइस गैलेक्सी J6 आपको ग्लोबली छः अलग अलग वेरिएंट्स में देखने को मिलता है, जो कि आपको अलग अलग कंट्रीज़ में देखने को मिलते हैं और उनमें से पांच वेरिएंट्स में Samsung ऑलरेडी इस डिवाइस को Android 10 में अपग्रेड कर चुका है। और आपको बता दूं कि जो ऑफिशियल Update है वो 10 अप्रैल को ही इस डिवाइस को मिलना स्टार्ट हो गई थी, लेकिन जो इंडियन वेरिएंट है उसको अभी तक Update नहीं मिल पाई है। और मेरे ख्याल से India उन कुछ लास्ट कंट्रीज़ में से होगा जहां पर इस डिवाइस को Android 10 की जो ऑफिशियल Update है वो प्रोवाइड की जाएगी। और गाइज यहाँ पे गुड न्यूज़ ये है कि Samsung का ये जो डिवाइस है गैलेक्सी J6, ये पहली बार Android 10 के साथ में अभी 12 जून को ही गीकबेंच पे स्पॉट हुआ है, जिसका मतलब है कि जो Update है वो जल्द ही रोल आउट होने वाला है। अभी क्योंकि Samsung ऑलमोस्ट सभी कंट्रीज में जो अपडेट्स वो प्रोवाइड कर चुका है, तो जो नेक्स्ट Update है वो India के लिए होने वाली है और बहुत जल्द आपको इस डिवाइस में जो Update है वो देखने को मिल जाएगी। अगर बात करें यहाँ पे गैलेक्सी J6 Plus की, तो गाइस आपको बता दूं कि J6 Plus के लिए जो ऑफिशियल रोल आउट है वो भी स्टार्ट नहीं हुआ है और ना ही इस डिवाइस को किसी बेंचमार्किंग साइट पे देखा गया है। लेकिन यहाँ पे भी एक गुड न्यूज़ है दोस्तों। गुड न्यूज़ ये है कि इस डिवाइस को Android 10 के साथ में वाईफाई का सर्टिफिकेशन मिल चुका है, जिसका मतलब है कि Samsung इस डिवाइस के साथ में Android 10 की जो टेस्टिंग है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुका है और जो Update है वो भी इस डिवाइस को जल्द ही मिल जाएगी। क्योंकि मैंने देखा है कि सर्टिफिकेशन के कुछ ही दिनों के भीतर Samsung जो अपडेट्स है वो रोल आउट कर देता है। अभी क्योंकि कोविड के इश्यूज चल रहे हैं तो कुछ जो अपडेट्स वो डिले हो रही है, वहाँ पे मैंने देखा कि Samsung ज़्यादा से ज़्यादा दो महीने ले रहा है सर्टिफिकेशन के बाद में Update को रिलीज़ करने में। और यहाँ पे एक बात और क्लियर कर दूँ कि इस डिवाइस को सर्टिफिकेशन मिले हुए तकरीबन one and half month already हो चुका है और जिस डिवाइस को सर्टिफाई किया गया है वो इंडियन वेरियंट ही है। तो जो Update है J6 Plus के लिए वो भी काफ़ी जल्दी आने वाली है। अभी यहाँ पे J6 यूजर्स ये सोच रहे होंगे कि उनके डिवाइस को तो सर्टिफिकेशन मिला ही नहीं है, फिर Update कैसे आएगा। तो गाइस आपको एक बात बता दूं कि सर्टिफिकेशन सिर्फ हमें ये इंडिकेट करता है कि जो डिवाइस है उसको Android 10 के साथ में या किसी नेक्स्ट वर्जन के साथ में टेस्ट किया जा रहा है और जो Update है कुछ दिनों के बाद में रिलीज़ हो जाएगी। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि सभी डिवाइसेस को Update मिलने के बाद पहले जो सर्टिफिकेशन है वो मिलना ज़रूरी है। मैंने देखा है कि काफ़ी बार Samsung बिना किसी डिवाइस को सर्टिफाई किए ही अपडेट्स को रिलीज़ कर देता है और काफ़ी बार Update मिलने के बाद में किसी डिवाइस का जो सर्टिफिकेशन है वो रिलीज़ किया जाता है। तो आपको यहाँ पर परेशान नहीं होना है, अपडेट्स आपके लिए जल्दी आने वाली है। और गाइस जब भी इन अपडेट्स को लेकर कोई भी नई जानकारी निकल कर आएगी तो आपको चैनल पे उसके बारे में तुरंत इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अगर आप सबके किसी भी तरह के कोई सवाल या सुझाव हो तो उनको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर डालिएगा, उनके जवाब आपको मिल जाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो नोटिफिकेशन बेल उसको ऑन कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर नई अपडेट्स के साथ में।